जै श्री राण अभी तक हमने सुंदर कांट के दोह संक्या ठाउन तक किया इसमें पिशली बार हमने देखा कि विभीशन जी की सलाम आनकर प्रभुशे राम जी ने समुद्र से सैनों को मार्ग देने की आशना की पर समुद्र ने प्रभु की कोई वात नहीं सुनी इससे रुष्ट होकर प्रभुशे राम जी ने अपने धनुषपड अगनी बान चड़ाया अगनी बान के चड़ाते ही समुद्र के हिर्दय के अंदर अगनी की जुआला उठी और मकर साफ और मशलियों के समुद्र व्याकुल हो गए जब समुद्र के रहने वाले चीप व्याकुल हो गए और परिशान हो गए तब समुद्र खमंड को छोड़कर प्रभुशे राम जी के सामने उपस्तित हुआ अब आगे साभर सिंधुगाही प्रभुपाद केरे चमहुनाथ सब आवगुन मेरे गगं समीर अनल जल धरनी इनकई नाथ सहज जड करनी तव प्रेरित माया उप जाए स्रश्टि हे तु सब गंथन गाए पभुवाय सुझे काहां जस आही सुते ही भांती रहे सुख लाई प्रभल कीन मुही सिख दीनी मर जादा पुनि तुमरी कीनी डूल गावार सुद्र पसुनारी सकल ताड़ना के अधिकारी प्रभ प्रताप मैं जाब सुखाई उत्रहु कटक न मूरी बढ़ाई प्रभ अज्या पेल शुति गाई करों सो बेग जो तुमाही सुखाई सुनत में नीत वचन अधि कहा करपाल मुसकाई जेह विदी उत्रह कपिकाटक तात सुकाहव उपाई सियावर राम जय जय राम मेरे प्रभु राम जय जय राम समुद्धन भैभीतो कर प्रभु की चरण पकड़ लिया और कहा ये ना तुम मेरे सब अवगन या मेरे दोश शमा कीजिए या मैंने जो आपके बात नहीं सुनी वसे आप शमा कीजिए ये प्रभु आकाश वायू अगनी जल और प्रत्वी ये सब सुभाव से ही जड़ है आपके प्रेड़ना से मायाने ने इस रष्टी के लिए उत्पन किया है जिसके लिए जैसी आग्या है वह उसी प्रकार से रहने में सुख पाता है सम्मुद्र का कहने का मतलब ये था कि सम्मुद्र सुभाव से जड़ है वो सेना को जाने के लिए किसी और काम के लिए आप मार्ग नहीं देख सकता ये अपने जगार नहीं छोड़ सकता सम्मुद्र आगे कहते हैं तो वो आपने अच्छा कि आज मुझे सिक्षा दी लेकिन मर्यादा भी आपके ही बनाई हुई है ये सिक्षा देना आपका ठीक है ढोल, गवार, शूद्र, पश्यो और इस्त्री ये सब सिक्षा के अधिकारी है आपको प्रताफ से मैं सूक जाओंगा और सेना पार उतर जाएगी पर इसमें मेरी कोई बड़ाई नहीं होगी या मेरी मर्यादा नश्ट हो जाएगी आपके अग्या पेल है आपके अग्या को लंगर नहीं हो सकता ऐसा सभी कहते हैं इसलिए आपको जो भी अच्छा लगे मैं तुरंत वही करूं सम्मुत्र के इस प्रकार के विनीत वचन सुनकर तरपालुशे डामजिन मुस्क्रागर का हे तात जिस प्रकार वानुरु के सना पार उतर जाए वह उपाए बताओ नाथनीन ललकपिदो भाई लरी काईरिसी आशिस पाई दिनके परसकियें कीरी भारे तरहाई जलाधि प्रताप तुम्हारे मैं पुनि उर्धरी प्रभु प्रभु ताई करियों वल अनुमान सहाई एवे देनाथ पयोदि बाधाय जयं सुजस लोकति हुँगाय इसर मम उत्तर तट वासी ठत हुनाथ खल नर अघरासी सुन क्रपाल सागरमन पीरा तुरतैं हरे राम रन धीरा धीकि राम बल पौरश भारी हर्ष पयो निधि भयो सुखारी सकल्चरत काहि प्राभोहि सुनावा जनन पंध पाथूद सिधावा निज भवन गवनेव सिंधुश्री रगुपति यहमत भायव यचरत कलिमल हर्ज थामति दास तुलसी गायव सुख भवन संसे समन दवन विशाद रगुपति गुन गना तजी सकल्वास भरोस गाव भी सुनाः संतत सठमाना सकल सुमंगल दायक रगुनायक गुनगान सादर सुनाइते तरे भव सिंधुवेना जलजान सियावर राम जै जै राम, मेरे प्रभुराम जै जै राम सुन्दर गान सवात समुद्र कहता है कि हेनात आपकी सेना में नर और नील दो वानर भाई हैं जिन्नोंने लड़कपन में रिशी से आशिरवात पाया था उनके सपर्श कर लेने से ही भारी भारी भार भी आपके प्रताफ से समुद्र पर तैर जाएंगे मैं भी आपकी भ्रता को हर्दय में धरान करके अपने बलके अनुसार जहां तक मुझसे बन पड़ेगा सहायता करूँगा भेलात इस प्रकार समुद्र को बांधिये जिससे तीनों लोकों में आपका सुन्दर रेश गाया जाए और जो बांध आपने धनुष पर संधान किया है इस बांध से मेरे उत्तर तट पर रहने वाले पाप के राशी दुष्ट मनश्यों का वद कीजिए करपालू और अनधीर प्रभू शेरामजी ने समुद्र के मन की पीड़ा सुनकर उसे तुरंथी हड़ लिया या वान से उंदुष्टों को मार डाला शेरामजी का भारी बला और पारश देखकर समुद्र हरशित होकर सुकी हो गया उसने उंदुष्टों का सारा चैत्र प्रभू को कह सुनाया पिर प्रभू के चरणों की वंदना कर के समुद्र अपने घर चला गया समुद्र अपने घर गया शेर रगुनाज जी को उसकी एसला अच्छे लगी रभुशे राम जी का ऐचरित्र कल्योग के पापो को हड़ने वाला है इसे तुलसी दास जी ने अपने बुद्धी के नुसार गाया है शेर रगुनाज जी के गुणस भुशुक के धाम संदही का नाश करने वाले और विशाद का दमन करने वाले हैं और है मूर्ख मन तो संसार का सब आशा भरुसा त्याक कर दियंतर इने गाह और सुन शेरोगन जी का गुणगान संपूर्ण सुन्दर मंगुलों का देने वाला है जो इसे आदर सहित सुनेंगे बिना किसी जहाज या किसी अन्ने साधन के ही भवसागर को तर जाएंगे सुन्दर गान सुना आज जो हमने बुद्धो ही किये हैं उन में से दोह संख्या 69 से पहले कुश्चप ऐसे हैं जिनको लेकर कई लोग रामचरित्मानस के निंदा करते हैं जैसे के कहा गया है डोल गावार शुद पशुनारी सकल तड़ा आके अधिकारी इस पंक्ति को लेकर कई लोग ये कहते हैं कि रामचरित्मानस इन समाजिक वर्गों के लिए अपमान जनक है इनने नीचे दिखाती है और इनके विरुद किये गए अत्याचारों को सही ठेलाती है पर वास्तव में ऐसी बात है नहीं यदि इन शब्दों के संदर्व को देखें तो इस शब्द समुद्र ने उस समय कहे जब समुद्रों इस चीज का एहसास हुआ कि उसने अपने से सुरेष्ट प्रभु शेरामजे की विंतियों को नहीं मान और अपनी चीज को इस पश्ट करने के लिए उसने प्रभु से इस शब्द कहे और शब्दों का तात्पर ये था कि जो भी आपके अधिनस्त हैं जो भी आपके सबोर्डिनेट्स हैं वो सब अनुशाशित किये जा सकते हैं और अनुशाशित करने के लिए अगर आपको थोड़ी वाव सक्ती करने की आवशकता हो तो वो भी किये जा सकती है इसमें किसी अन्याय का, किसी अत्याचार का, किसी अनावशक अठोवता का, कोई अधिकार किसी को नहीं दिया गया और उससे भी महत्वण बात ये है, कि ये शब बातें समुद्र ने कही इसमें ये जानना जरूरी है इसमें ध्रहन देनी के जरूरत है कि प्रभु शेराम जी ने बाते सुनकर समुद्र से क्या कहा प्रभु शेराम जी ने समुद्र को कोई ताड़ना नहीं की समुद्र के साथ कोई बुरा बहवार नहीं किया उन्होंने उन्हें आदर से तात कहकर संबोधित किया, जो हमेशा अपने से बड़ो के लेशब जिप्रियोग किया जाता है, और उनसे यही सिर्फ कहा, कि आप यह बताएं, वो तरीका बताएं, जिससे वालरू के सेना पार उतर चाएं। किसी के विवेरुद कैसे हो सकते हैं, इसलिए बन में कोई शंका नहीं रखनी चाहिए और भक्ति बाव से मानस का पार्ट करना चाहिए। जैश्रीर